अस्सलाम वालेकुम welcome to AmikiFamily में आप सबका वेलकम किया जाता है। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी सब ठीक हैं। तो आज आप हम आज हम आपके साथ लेके आए हैं मज़ेदार tips, क्योंकि आपको तो पता है कि गर्मियाँ आ चुकी हैं, समर स्टार्ट हो चुका है, तो समर में आपके साथ हम बहुत सारी मज़ेदार tips लेके आएंगे। क्यों जी बताएं?
तो जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तो समर से रिलेटेड बहुत ज़बरदस्त किस्म की tips एंड रेमेडीज़ हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो आपने हमारे चैनल पे जी सब्सक्राइब कर लेना है इसको, ताकि डेली आपको Videos मिल जाए।
तो और आप लोगों को जैसे कि हमने आपको पूरे विंटर कितने मज़ेदार tips, रेसिपीज और रमज़ान भी आ गया था विंटर में, हमने आपको कितना एंटरटेन किया।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसी तरह हम आपको समर में भी इसी तरह आपके साथ वीडियो बनाएंगे और बहुत सारी आपको tips बताएंगे। और वीडियो को पूरा प्लीज़ वॉच किया करें। अगर चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर दे। और आजकल यार बहुत कम लाइक आ रहे हैं, क्या वजह है यार, हमारी फैमिली क्यों इतना हमें सपोर्ट करें?
हाँ जी, वीडियो आप पूरी देख लेते हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक भी कर दिया करो, सब्सक्राइब भी कर दिया करो, शेयर भी कर दिया करो।
शुरू में तो बहुत हाँ देख लेते हैं, शेयर भी कर दिया और शेयर भी कर दिया करो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो के जाने से पहले हम फिर कहेंगे आप हमारे चैनल को आप लाइक कर दें, सब्सक्राइब।
अस्सलाम वालेकुम जनाब, उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक होंगे, जहाँ होंगे खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ खुश होंगे। आज मैं आपकी फ्रिज को साफ़ करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की टिप शेयर करने जा रही हूँ, जिससे ना सिर्फ आपकी फ्रिज की बदबू ख़त्म हो जाएगी बल्कि आपकी फ्रिज साफ़ सुथरी भी रहेगी। उससे पहले आपको घर की वाटर बॉटल क्लीन करने का आसान तरीका बता रही हूँ।
साफ़ कर सकती है बिना कोई लंबी चौड़ी मेहनत किए, बेहद आसान तरीके के साथ। तो आज की वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। आप देख सकते हैं कि इन पे कितनी ज़्यादा गंदगी है। तो आज की वीडियो को बिना किसी फर्दर डिले के स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा सबसे पहले बर्तन धोने वाला लिक्विड, जो कि हम एक टेबल स्पून लेंगे। अक्सर हमारे पास घर में इस तरह की बोतलें पड़ी होती हैं तो उनको साफ़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है, तो उसको आप इस तरीके से बड़ी आसानी से साफ़ कर सकती हैं। एक मुट्ठी आपने चावल ले लेना है, चावल आप कोई से भी ले सकती हैं। उसके बाद आपने दो टेबल स्पून ले लेना है खाने वाला सोडा, जिसको बेकिंग सोडा कहते हैं, और उसमें क्वार्टर कप आपने डाल देना है विनीगर। विनीगर जिसको हम सफ़ेद सिरका कहते हैं, खाने के लिए हम यूज़ करते हैं, वही वाला आपने इसमें सिरका शामिल कर देना है। जैसे आप इसमें सिरका डालेंगे तो इसकी एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की झाग सी बन जाएगी और ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा सफाई करने के। उसके बाद हम इसको वाटर कैन के अंदर डाल देंगे और एक गिलास गर्म पानी का डाल कर आपने इसको बंद कर लेना है और अच्छी तरह आपने इसको हिला लेना है। ये देखिए अभी हमने इसमें तमाम सामान डाल दिया है। उसके बाद जी हम इसको अच्छी तरह शेक करेंगे, क्योंकि हमने इसमें चावल भी शामिल किए हैं। अक्सर हम खाने वाले पीने वाली जो चीज़ें होती हैं उनके अंदर बर्तन धोने वाली तारें वगैरह यूज़ नहीं करते, तो इस तरह जी आप चावलों के साथ इसकी बेहतरीन सफाई कर सकती हैं। जो इसके चावल के दाने इसकी बहुत ज़्यादा डीप क्लीनिंग करेंगे और आप खुद देखेंगे, आप हैरान रह जाएंगे। इसके बाद आपने इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए इसी तरह पड़ा रहने देना है, जो हमने इसको सामान लगा कर रख दिया। उसके बाद बारी आती है जी वाटर कूलर की, उसको भी सेम मेथड से ही हम धोएंगे। वाटर कूलर हमारे घर में हम इसमें डेली पानी वगैरह पीते हैं, लेकिन क्या करें कि जी कभी ऐसा हमारे घर में पानी आ जाता है जिसकी वजह से जी जैसे कुएँ वगैरह का पानी हम भरते हैं जी पीने के लिए, तो उसके जी निशानात लग जाते हैं, मिट्टी वाला पानी जो होता है कूलर के अंदर, या फिर कूलर की बहुत लंबे अरसे तक सफाई ना की जाए तो कूलर की हालत कुछ इस तरह की हो जाती है। इसमें भी आपने अगेन क्वार्टर कप सिरका, वन टेबल स्पून आपने बर्तन धोने वाला साबुन जो लिक्विड होता है वो, और उसके साथ आपने मीठा सोडा और विनेगर इसमें डाल देना है। अच्छा, इस तरह डालने से क्या होगा कि जो बर्तन धोने वाले जो लिक्विड है उसकी स्मेल ख़त्म कर देगा जो हमने सोडा डाला है इसके अंदर। तो आपने इस तरह डाल के इसको भी इसी तरह लगा कर ये सारा सामान रख देना है तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए। पहले हम इसको अच्छी तरह हिला लेंगे, उसके बाद इसको हम रख देंगे। अच्छा, ये आप देखेंगे बिल्कुल ये इतना आसान मेथड है कि आपकी बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी। बस आपने इनको जो इस तरह की चीज़ें लगा देनी है और छोड़ देना। उसके बाद आपके घर की जितनी भी वाटर बॉटल्स गंदी हैं, आपका पीने वाला कूलर के अंदर निशानात पड़ गए हुए हैं, आप बहुत ज़्यादा वरीड हैं, तो आप इसको बड़ी आसानी से साफ़ कर सकते हैं। ये देखिए, इसको हमने अच्छी तरह शेक कर लिया था। मैंने इसमें एक गिलास गर्म पानी डाला, उसके बाद मैंने इसको अच्छी तरह शेक किया। उसके बाद जी आप ये देखिए कूलर को भी हम देख लेते हैं। कूलर के अंदर भी जो थी मैल वगैरह वो काफ़ी नरम हो चुकी है। अब ये जो बॉटल का पानी है हम इसमें शामिल कर देंगे और अब हम बोतल को मांझना स्टार्ट करेंगे। अच्छा, अब बाहर से हम बोतल को मांझेंगे बर्तन धोने वाली तारों के साथ, और कूलर को मैं बाद में आपको मांझ के दिखाती हूँ। ये बहुत ही ज़बरदस्त, ये बहुत ही यूनिक टोटका है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और अब आपने इसको जी बर्तन धोने वाले तारों के साथ अच्छी तरह मांझ लेना है। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए ताकि आपको इसी तरह की कारामद वीडियोस घर बैठे मिल जाएँ। अच्छा जी, अब आप कहेंगे कि जी ज़रूर मुझे संग कमेंट भी आएंगे जी आपके वाटर कूलर काफ़ी गंदा लग रहा है या आपकी ये बॉटल कुछ ज़्यादा गंदी लग रही है। तो ऐसी बात बिल्कुल नहीं, हम तो अपने घर में हर एक चीज़ को साफ़ रखते हैं, लेकिन क्या करें, हमने अपने व्यूअर्स को दिखाना होता है अपने कंटेंट के अंदर कि आप किस तरह जी गंदी चीज़ों को बिल्कुल नीट एंड क्लीन कर सकते हैं। अब काफ़ी अरसे से इस चीज़ों को साफ़ नहीं किया था क्योंकि आपको वीडियो दिखानी थी, आपको रिज़ल्ट दिखाना था कि वाकई ही जो हम आपके साथ टोटके शेयर करते हैं वो कितने कारामद होते हैं। तो जी उसी को दिखाने के लिए जी मैंने आपके साथ ही आज प्रॉपर इनको पहले अच्छी तरह इस्तेमाल किया है। फिर उसके बाद जो हमारे स्टोर में ये वाटर बोतल वगैरह सब पड़ी हुई तो उनको उसी तरह हमने रखा है कि ताकि जी ये अच्छी तरह, जैसे घरों में अक्सर घरों में ऐसा होता है कि जी वो बेचारे टाइम नहीं दे पाते हैं अपने वाटर कैन को धोने में या फिर अपने वाटर बॉटल्स को धोने के अंदर। अगर आप पीने वाले पानी के लिए यूज़ करते हो तो ज़रूर जी वंस इन अ वीक इसको अपने, अगर आप बर्तन धुलवाने वाले आपने लगवाई है तो जी उससे ज़रूर या ख़ुद ही आप इस तरह इनको डीप क्लीन किया करें। अच्छा, उसको मैंने अच्छी तरह मल लिया। अब इसी तरह मैं कूलर को भी अच्छी तरह मल लूँगी। आप देखेंगे कि कितने आराम से इसके निशानात उतर जाएंगे। जो पानी के, खारे पानी के निशानात होते हैं या वैसे भी पानी एक अरसे तक हम अपने कूलर में डेली यूज़ करते हैं, पड़ा ही रहता है। यूजुअली सुबह से लेकर शाम तक ही हमारे घर में जो कूलर का पानी होता है वो भरा ही रहता है, पड़ा रहता है, उसमें हम नया डालते रहते हैं। तो क्या होता है कि उसमें निशानात लग जाते हैं।
तो ऐसा ना हो तो जी आप ये तरीका ज़रूर यूज़ कीजिए, इंशाअल्लाह आपके बर्तन चमक जाएंगे। और वैसे भी आपके सलीके का इसी से पता चलता है कि आपने अपने घर की जो खाने पीने की चीज़ें हैं, किचन है या फिर वॉशरूम वगैरह कितना ज़्यादा साफ़ रखा हुआ है। तो अक्सर बहुत ज़्यादा लोगों को मुश्किल लगता है क्योंकि उनकी चीज़ें इतनी गंदी हो जाती हैं। तो आप देख रहे हैं कि माशाअल्लाह से क्या खूबसूरत रिज़ल्ट है। सिर्फ हमने इसमें तीन चार चीज़ें जो घर में ही पड़ी होती हैं हमारे किचन के अंदर, उसी को यूज़ करके क्या शानदार रिज़ल्ट निकाला है। उम्मीद करती हूँ कि आज के बाद मेरी बहनें जितनी ज़्यादा मुश्किल समझती थी इन कामों को, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा और इंशाअल्लाह आपके बर्तन भी इसी तरह चमकेंगे। आपको नया लेने की कुछ ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप सोच रहे हैं कि इन चीज़ों को फेंक के आप नई चीज़ें ले लें, तो घर में पड़ी चीज़ों के साथ हम इनको नया कर सकते हैं। ये देखें जी माशाल्लाह से जी अब हमने इसको बाहर से भी क्लीन कर लिया। काफ़ी ये गंदे हुए हुए थे बर्तन, क्योंकि आपको वीडियो दिखानी थी तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ आपकी आंखों के सामने ये रिज़ल्ट शेयर करूं और जैसे हैं एज़ इट इज़ वैसे ही आपको वीडियो मैं बनाकर दिखाऊं, ताकि जो मेरे देखने वाले व्यूअर्स हैं वो भी अपने घरों में अगर उनके भी बर्तन इस तरह ख़राब हो गए हुए हैं तो उसको बड़ी आसानी से नीट एंड क्लीन कर लें। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो मेरे देखने वाले व्यूअर्स के बहुत ज़्यादा काम आएगी, क्योंकि आप खुद इसके रिज़ल्ट देख के हैरान रह जाएंगी कि माशाल्लाह से जी जो बिफोर एंड आफ्टर है इसका बहुत ही ज़बरदस्त है। हमारे घर में जब भी हमारे वाटर कैन इस तरह गंदे होते हैं या वाटर कूलर इस तरह का गंदा होता है तो हम इसको फ़ौरन से इसी तरह धो लेते हैं। ये तरीका मेरा बहुत ज़्यादा आजमाया हुआ है, बहुत ही शानदार इसका रिज़ल्ट है। सोचा कि उन्हें आपके साथ भी शेयर किया जाए, क्योंकि डेली ही हमारे घर में ये चीज़ें यूज़ की जाती हैं और उसमें चौबीस घंटे ही पानी पड़ा होता है, तो इसकी वजह से इसमें निशानात वगैरह लग जाते हैं। तो अब आपको मैं धोकर दिखाती हूँ। देखिए माशाल्लाह से ये वही कूलर है जिसके अंदर कितने ज़्यादा निशानात थे, अब वो कैसे मिनटों में उतर गए हैं बिना किसी लंबी चौड़ी मेहनत के, बिना किसी महंगे ख़र्चे के। जी हाँ, आप तो जानते हैं कि आप अगर नहीं अफोर्ड कर सकते महंगे महंगे क्लीनर, तो आप किस तरह जी घर में ही चीज़ों को यूज़ करके आप कितना ज़बरदस्त किस्म रिज़ल्ट ला सकती हैं। तो ये आपकी बहुत ही काम आएगी ये वाली वीडियो, आपकी बचत करने में भी और आपकी मेहनत भी बहुत ज़्यादा काम लगेगी। तो माशाल्लाह से देखें जी हमारा बिल्कुल ब्रांड न्यू ये कूलर हो गया अल्हम्दुलिल्लाह से, और बहुत ही शानदार इसका रिज़ल्ट है। इसी तरह जी हम वाटर कैन की जो बॉटल है उसको भी धो लेंगे। आज ये tips घर में आजमाएं, इंशाल्लाह आपके घर में जितने भी इस तरह के वाटर कैन, वाटर कूलर्स वगैरह पड़े हुए हैं इंशाल्लाह बिल्कुल न्यू हो जाएंगे। आ, मेरे बहुत ज़्यादा काम आने वाली tips थी जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। उम्मीद करती हूँ कि आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगी। अगर अभी तक आपको मेरी ज़रा सी भी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़रूर इसको मेरे चैनल को subcribe कीजिए। फ्रिज की बदबू को दूर करने के लिए बहुत ही अमेजिंग टिप शेयर करने जा रही हूँ, क्योंकि अगर फ्रिज में लहसुन, प्याज, अमरूद और इसी तरह कोई सालन इस तरह का रख दिया जाए तो फ्रिज में बहुत ज़्यादा बदबू पड़ जाती है और बाकी चीज़ों में भी पड़ जाती है, उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा वरीड रहते हैं। तो उसको ख़त्म करने के लिए आपको चाहिए होगा एक चम्मच चावल। आपने एक चम्मच चावल ले लेने हैं और एक चम्मच ही आपने ले लेनी है चाय की पत्ती और इसमें एक चम्मच आपने ले लेना है मीठा सोडा। ये तीनों चीज़ें आप ले लोगे। अक्सर क्या होता है फ्रिज में हम चटनियाँ, कटा हुआ प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट, अमरूद बाज़ार से ला के रख दें तो फ्रिज में एक स्मेल सी पड़ जाती है। बेशक उन चीज़ों को निकाल के हम यूज़ क्यों ना कर लें, बट फिर भी स्मेल फ्रिज के अंदर ही रह जाती है। तो उसकी स्मेल को ख़त्म करने के लिए आपने फ्रिज के किसी भी कॉर्नर पर इसको रख देना है। इस तरह करने से फ्रिज के अंदर जो बदबू होती है वो ख़त्म हो जाएगी।